Hey everyone, welcome और welcome back to my channel. तो आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ विदाई का व्लॉग और ये है शादी सीरीज़ का लास्ट व्लॉग। अभी अर्ली मॉर्निंग सिक्स ओ क्लॉक बज रहे थे और हम सब सो के उठ चुके थे। सोए तो कोई नहीं थे, बस थोड़ा सा रेस्ट हमने किया था दो तीन घंटा। मोना यहाँ पे देख रही थी ना कि उसके बालों पे ना एक साइड पे सिंदूर लगा हुआ है, दूसरे साइड पे नहीं था, तो मैंने किसी तरह से दोनों साइड पे कर दिया तो अब उसको अच्छा लग रहा था। अच्छा, सुबह सुबह क्या हुआ था ना, जैसे विदाई के बहुत ही इमोशनल गाने बज रहे थे। मेरी ननद भी यहीं पे रेस्ट कर रही थी, वो लोग भी सिंदूर दान वगैरह होने के बाद आए थे, मेरी ननद मदर इन लॉ। तो वो सारे गाने सुनकर वो एकदम से इतनी ज़्यादा इमोशनल हो गई ना, बहुत ज़्यादा रोने लगी। और उनको देख के हम सब, मोना यहाँ पे थी नहीं, वो दूसरे रूम पे थी, तो फिर जब वो आई तो फिर सब लोग शांत हो गए थोड़ा सा। मतलब अभी तक क्या चल रहा था ना कि सबके दिमाग में एक अलग सा प्रेशर था कि कैसे सब कुछ क्या होगा क्या नहीं, सब कुछ अच्छे से हो जाना चाहिए। तो अभी तो सब कुछ बहुत ही स्मूथली पार हो चुकी थी, तो अब वो टाइम फील हो रहा था कि हाँ आज विदाई है और आज ये चली जाएगी। ऊपर से वो विदाई वाले इमोशनल सॉन्ग सुन के तो ऐसा लग रहा था ना कि मतलब एक अलग सा फील हो रहा था। मोना की मम्मी तो वैसे पूरी शादी में जो भी रिचुअल्स हुई है ना, बस रोई जा रही थी वो। लेकिन I think आज सुबह का जो वो एक घंटा था ना, वो मैं अभी भी अगर याद करती हूँ मुझे बहुत ज़्यादा रोना आता उसमें। एंड तो चलो यहाँ पे मोना सुभोजीत फ्रेश हो गए हैं, हम सभी फ्रेश हो गए थे। यहाँ पे एक रिचुअल्स हो रहा था हम लोग का, वही हम लोग कर रहे थे, जो कि घर की सारी लेडीज़ करती है। रात को हम लोग इतना ज़्यादा थक गए थे ना और मन भी नहीं कर रहा था, ठंड भी काफ़ी ज़्यादा थी, तो मैंने ना मेकअप वगैरह कुछ भी रिमूव नहीं किया था और पूरे मेरे फेस पे काजल फैल चुका था। यहाँ पे ना मोना को सिंदूर लगाते हुए मुझे बहुत ही अलग सा लग रहा था, क्योंकि क्या है ना कि मैं मोना को बचपन से ही जानती हूँ। यहाँ पे मेरा नानी का घर है, मैं यहीं पे रहती थी और जब भी वो यहाँ पे आती थी, क्योंकि उसका भी नानी का घर है, तो मुझे उसके साथ खेलना बहुत अच्छा लगता था। तो मैं उसको बुलाने के लिए जाती थी, क्योंकि स्टार्टिंग से ही वो बहुत ही मासूम, बहुत ही क्यूट सी बच्ची मुझे लगती थी। और आज मतलब मुझे ऐसा लग रहा है ना कि यार मतलब ये भी इतनी बड़ी हो गई कि चलो उसकी शादी भी हो गई। तो वो चीज़ उसको सिंदूर पहनाते पहनाते मुझे काफ़ी ज़्यादा फील हो रहा था। एंड इनफैक्ट जब मुझे वो देखने के लिए गई थी अपने मामा के लिए, तो उसकी मम्मी ने यही कहा था कि तुमको याद है ये, अगर याद नहीं आया तो गोदी में चढ़ जाओ, तुमको सब कुछ याद आ जाएगा। और अभी मेरे मदर इन लॉ ने और मेरे अंकल इन लॉ ने मुझे और अमित को एक जिम्मेदारी सौंपी थी कि सुभोजीत और मोना को गांव के अंदर लेके जाओ, जितने भी मंदिर है सब में प्रणाम वगैरह करा के लेके आओ, क्योंकि अभी विदाई होने वाली थी, उससे पहले पहले भगवान जी का दर्शन करा के लेके आओ। तो हम लोग जब गए तब तो गांव बिल्कुल खाली खाली सा था, क्योंकि किसी को भी पता वैसे नहीं था कि हम लोग आने वाले हैं यहाँ पे। बट जब हम लोग वापस जा रहे थे ना, सब लोग बाहर थे, क्योंकि देखना था सबको कैसा लग रहा है दोनों को एक साथ।
और जितने भी लोगों ने देखा सबने तारीफ़ की कि काफ़ी अच्छी जोड़ी लग रही है। एक एक करके सारे मंदिर में हमने दर्शन किया और मोना के साथ ना दादू का एक भी फ़ोटो नहीं था, तो दादू को बुला के मोना और सुभोजीत के साथ मिलवा भी दिया, फ़ोटो भी खींच दिया था। देन हम लोग आ गए थे गांव के बाहर वाले घर में और यहाँ पे आके देख रही हूँ कि अमित सारा सामान वगैरह मोना का लेके गाड़ी में रख रहे थे, क्योंकि अभी और ज़्यादा टाइम थी नहीं विदाई में, तो ये सारा जितना भी मोना का सामान वगैरह था वो सब वो गाड़ी में रख रहे थे। अभी विदाई से पहले मोना को खाना था आलू पोस्तो दाल भात, लेकिन इतनी सुबह सुबह फिर वो बन नहीं पाई थी और सुबोजित के घर से भी थोड़ा सा ऐसा था कि जल्दी विदाई हो जाने से ही अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी उनके वहाँ पे भी काफ़ी सारे रिचुअल्स होने वाले हैं और एक शुभ मुहूर्त भी होता है जिसमें कि गृह प्रवेश हो जाना चाहिए। तो जो भी फिश वगैरह था वही दोनों ने एक दूसरे को थोड़ा बहुत सा खिलाया। एंड फाइनली अभी टाइम है विदाई का और सबसे ज़्यादा पेनफुल और टफेस्ट रिचुअल का। बस दो एक कदम वो चल रही थी और कभी मुझे पकड़ के, कभी पायल को पकड़ के, कभी किसी और को पकड़ के वो बस रोई जा रही थी, रोई जा रही थी। एंड हम सब मिलके उसको समझा रहे थे कि नहीं, तुम्हारा ससुराल बहुत पास है, जब चाहे तब आना जाना कर सकती हो, तुम्हारी मम्मी आ जा सकती है। लेकिन अभी ना उसको सबसे ज़्यादा फील हो रहा था कि मैं चली जाऊंगी तो मेरी मम्मी बिल्कुल अकेली हो जाएगी, घर में वो अकेली रहेगी, और इस चीज़ का उसको सबसे ज़्यादा बुरा लग रहा था। एंड लास्टली यहाँ पे मैंने सुभोजीत को एक बहुत बड़ा सा वार्निंग दे दिया था, जिसके बाद ना सब हंसने लगे थे वहाँ पे। मैंने सुभोजीत को कहा था कि देखो आज वो रो रही है, आज बहुत ही नेचुरल है, बहुत ही नॉर्मल है आज उसका रोना, लेकिन इसके बाद अगर रोई तो ये पूरी तरह से आपकी जिम्मेदारी है, उसको आपको रोने नहीं देना है। तो यहाँ पे सब मेरी बात से एग्री कर रहे थे। एंड वहाँ पे क्या हुआ था ना, वो मुझे टाइट से पकड़ के रो रही थी और उसको बिल्कुल भी ध्यान नहीं था कि उसके हाथ से सिंदूर का डब्बा गिर चुका था, मतलब गिर चुका था मतलब मैंने कैच कर लिया था। एंड वो सिंदूर का डब्बा मेरे हाथ में ही रह गया था, उसको मैंने गाड़ी में बैठा दिया। उसके बाद मुझे अचानक से याद आया तो मैं भाग के फिर उसके पास गई एंड उसका सिंदूर का डब्बा और उसका रुमाल उसके हाथ में दिया। अभी करीब करीब रात के आठ बज रहे थे और हम लोग यहाँ पे पूड़ियाँ बेल रहे थे। वैसे तो सब्जी वगैरह सब कुछ दादू का बन चुका था, लेकिन हमने सोचा कि थोड़ा सा हेल्प कर देते हैं, जल्दी हो भी जाएगा और ठंड भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही थी।
এনারা লুচি বেলছে, বলছে লুচি খাবো।
গরম গরম লুচি আর কি তরকারি গো দাদু?
হরি মটর।
ফুলকপি আলু তরকারি।
হরি মটর।
গরম গরম লুচি আর ফুলকপি আলু তরকারি।
और अभी घर में आके देख रही हूँ तीनों बच्चे बिल्कुल तबाही मचा रहे थे और इन्हें रोक पाना मुश्किल हो रहा था। सोचा कि खाना वाना खिला के इन्हें सुला देना ही सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा। फिर डिनर करने के बाद मैंने मोना को वीडियो कॉल किया, काफ़ी सारी बातें की उसके साथ और उसके बाद ना रात को मेरी और पायल की बहुत ही भयंकर वाली लड़ाई हो गई थी। मतलब लड़ाई मतलब ऐसा कोई सीरियस वाला नहीं, मजाक मजाक टाइप ही चल रहा था हमारा। कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को लेकर ही हमारे ऐसे हंसी मजाक वाले झगड़े चल रहे थे और इस बीच में ना मेरी मदर इन लॉ और मेरी ननद बहुत ही मज़े लेके हंस रहे थे हमारे झगड़े देख के। तो कुछ ऐसा ही माहौल सा क्रिएट हो गया था। रात भर हमने काफ़ी सारे झगड़े किए, काफ़ी सारी बातें किया।
और अभी नेक्स्ट डे आपसे मिल रही हूँ, यानी कि रिसेप्शन के दिन में। यहाँ पे मैंने आपको मेरे नेल्स दिखाए, बहुत ज़्यादा रियल लग रहा था मेरा फेक नेल्स। और अभी रात को हम लोग रेडी हो गए थे रिसेप्शन में जाने के लिए। आज का जो हमारा लुक था ना, बहुत ही ज़्यादा सिंपल था, बट उतना ही ज़्यादा प्रीटी लग रहा था। पहुंच गए थे हम लोग। पहुंचते ही सबसे पहले मोना के पास गई, उसको टाइटली एक हग किया, उसके साथ मिली। बांटी को भी हम लोग लेके गए थे और कियान काफ़ी दिनों के बाद बांटी से मिला था, तो वो काफ़ी खुश था उसके साथ। एंड यहाँ पे फिर हमने फ़ोटोज़ वगैरह सब कुछ क्लिक कराया। नो डाउट आज मोना बहुत प्यारी लग रही थी, बहुत ही सुंदर लग रही थी, लेकिन आज सबसे ज़्यादा सुंदर जो लग रहा था पार्टी में वो था शुभोजीत। जाते ही ना मेरी नज़र पड़ी उसके शेरवानी पे और ये शेरवानी में वो बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था। स्टेज के जस्ट सामने एक ऑर्केस्ट्रा प्रोग्राम भी चल रहा था, तो वहाँ पे काफ़ी प्यारे गाने वो लोग गा रहे थे। और हम लोग आ गए थे यहाँ पे कुछ स्टार्टर एंजॉय करने के लिए। ईशान को बहुत ज़्यादा सर्दी लग गई थी, तो गर्मा गर्म कॉफ़ी इंजॉय कर रहा था अपने डैडा के साथ। मैंने लिया था नूडल्स जो कि मैं और कियान शेयर कर रहे थे।
So all the Bengali lovers friends here. সবাইকে একসাথে বলতে হবে।
নতুন করে আবার বিয়ের সানাই বেজেছে। সাত পাকে বেঁধে নিয়ে যেতে এসেছি, ও তোরে তুলে নিয়ে যাবো যখন ভালোবেসেছি। সাত পাকে বেঁধে নিয়ে যেতে এসেছি।
डांस करने के बाद हम लोग गए खाना खाने के लिए और काफ़ी देर तक हम लोग वहीं पे थे, बातें कर रहे थे। घर आए थे रात के दो बजे, सब काफ़ी टायर्ड हो गए थे, तो आते ही चेंज वगैरह करके हमने बिस्तर बनाया, सब सो गए। और नेक्स्ट डे फिर हम लोग आ गए राउरकेला वापस। गाइज आई होप आपने ये पूरा शादी सीरीज़ इंजॉय किया होगा। एंड अभी आपको रेगुलर मेरे जो रूटीन व्लॉग है वही चैनल पर देखने को मिलेंगे। मिलती हूँ बहुत ही जल्द नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.